हिमाचल भाजपा के महासचिव त्रिलोक कपूर ने कांग्रेस अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर और कांग्रेस नेताओं पर जोरदार हमला साधा है। कपूर ने कहा कि कांग्रेस पार्टी प्रदेश सरकार पर जितने भी आरोप लगा रही है, वह सभी आरोप बेबुनियाद हैं। उन्होंने कहा कि एयर कंडीशनर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर जयराम सरकार की बजाय अपनी पार्टी की तरफ़ ध्यान दें। भाजपा नेता ने कहा कि कांग्रेस के दिग्गज नेता गुलाम नबी आज़ाद द्वारा व्यक्त की गई सच्चाई को कांग्रेस पार्टी हल्के में न ले। यह बिल्कुल सच है कि कांग्रेस पार्टी जनमानस के बीच जाने के बजाय एयर कंडीशनर कमरों से चल रही है, जिसके कारण कांग्रेस पिछले बहत्तर वर्ष के इतिहास में सबसे दयनीय स्थिति में अंतिम सांस ले रही है। वर्तमान में अगर देखा जाए तो कांग्रेस कोमा में है। भाजपा नेता त्रिलोक कपूर ने कहा कि मुद्दा विहीन कांग्रेस के पास न जनता के बीच में जाने के लिए और न ही जयराम सरकार के विरुद्ध बोलने का कोई मुद्दा है, जिसके फलस्वरूप कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के विरुद्ध कभी अटल टनल में हाथ अभिवादन को लेकर तो कभी भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा की मौजूदगी में संबोधन न दिए जाने तो कभी कोरोना के विरुद्ध उठाए जा रहे कदमों को लेकर अपनी चिंता प्रकट कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर के दुरुपयोग की कांग्रेस बात करती है, पर उन्हें शायद याद नहीं कि कांग्रेस कार्यकाल में हेलीकॉप्टर का उपयोग कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने के लिए किया गया। भाजपा के प्रदेश महामंत्री त्रिलोक कपूर ने कहा कि कांग्रेस हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व को हल्के में लेकर अपनी दिशा से भटक रही है। जयराम ठाकुर जिस कुशलता के साथ कोरोना के विरुद्ध लड़ते हुए हिमाचल प्रदेश के समुचित विकास को आगे बढ़ा रहे हैं, इससे निश्चित रूप से जयराम ठाकुर दिन प्रतिदिन और मज़बूत हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि यह संयोग है कि जहाँ केंद्र में नरेंद्र मोदी और प्रदेश में जयराम ठाकुर के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकारें पूरे तालमेल के साथ जनता की सेवा में काम कर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ़ भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हिमाचल प्रदेश से हैं, जिनका मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को पूरा आशीर्वाद प्राप्त है। भाजपा नेता कपूर ने कहा कि जिस गति से नड्डा का देश की राजनीति में राजनीतिक कद ऊंचाइयों की ओर बढ़ रहा है, उससे यह बिल्कुल स्पष्ट है कि हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में जयराम सरकार द्वारा पुनः सत्ता में आना और कांग्रेस का हिमाचल प्रदेश से हमेशा हमेशा के लिए जाना तय है।
अफसोस है कि कोरोना कालखंड में जो जयराम ठाकुर जी की सरकार ने हिमाचल प्रदेश की एक एक जिंदगी को बचाने का जो काम किया है, उस पर कांग्रेस ने कभी नहीं कहा। और ये कभी कहते कि स्वास्थ्य सेवा में, कभी कहते बिजली में, कभी क्या है। ये जब भी आवश्यक हुआ हिमाचल प्रदेश की सरकार ने उसमें निर्णय लिए हैं और कहीं कुछ कहीं कोई रहा होगा तो ये कोई मुद्दा नहीं है। उसके लिए तुरंत सरकार ने जो है वो कार्रवाई करके जो है उसको राह देने का प्रयास किया है।
पीआरटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।